हलो दियार और वेल्कम बैक गईज रिसेंटली हम लोगो ने इस चैनल के उपर एक लाग सब्सक्राइबर्स को कम्प्रीट कर लिया है और यह चीज पॉसिबल हो पाई है केवल आप लोग की वज़े से सासो जादा वीडियो हम लोग ऑल्रेडी इस चैनल के उपर बना चुके आज मैं आप लोगों से लगबग छे ऐसी चीजें शेयर करने वाला हूं जो इस जर्नी के दौरान मैंने सीखी है तो जो पहली लर्निंग है वो यह है कि तिंग्स आर नेवर हंड़ेट परसेंट परफेक्ट आपको ना ऑप्टिमल यूटिलाइजेशन आफ रिसोर्से मैं उनको परफेक्ट ली किस तरीके से यूज कर सकते हैं उसके बारे में हमें सीखना है अगर आज हमारे पास यह लाप्टॉप अवरेप बिलेबिल है तो क्या हम इसको ऑप्टिमल तरीके से यूज कर पा रहें या नीं बस यह हम सोची रहें कि नहीं मेरे पास और बहतर तो मैं और बहतर काम कर सकता था, मेरे पास और बहतर काम कर सकता था, जो अभी मेरे पास existing resources हैं, क्या मैं उनका 100% optimal utilization कर पा रहा हूं, क्या मैं perfectly आज की तारीक में उनको बहतर तरीके से यूज कर पा रहा हूं, केवल कह देना कि ये माइक काम नहीं करेगा, या ये मोबाइल के ये काम नहीं करेगा, इससे कुछ नहीं होता है, तो आपके पास जो भी available resources हैं, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ये make sure करना है, कि उन available resources को आपको उनके 100% potential पर पहले इस्तेमाल करना है, उसके बाद आपको चीजों को अपग्रेट करना है, इस बात को आप समझ लें कि कभी भी ऐसा नहीं होगा कि चीजें 100% perfect होंगी, आज देड़ साल हो गए हमें ये channel बनाये हुए, इतने सारे videos हम लोगों ने बना दी और उसके बाद भी चीजों को हम लोग improve करते जा रहे हैं, कभी चाहे वो हम बात करें, equipment के point of view से, content तो आपको improve ही करना पड़ेगा, उ इसा तो बिलकुल नहीं होने वाला है, तो इसी mindset के साथ जो आपको अपनी journey है, उसको continue रखना है, देखें, ये जो 100K की journey है, इसको तीन से चार phases में divide करके आपको बताने चाहूँगा, देखें, सबसे जो tough time होता है, वो 0 से 1000 subscribers का होता है, उसके बाद 1000 से 1000 subscribers, और उसके बाद 10,000 से 5000 subscribers, उसके बाद 5000 सबस्क्राइबर से 1,00,000 subscribers, तो ये basically चार तरीके के phases है, जब आप 1,00,000 subscribers तक पहुंसते हैं, तो आप इन 4 phases से होकर गुजरते हैं, तो सबसे पहला phase सबसे tough होता है, उसके बाद थोड़ी सी चीज़े आसान हो जाती, क्योंकि आपको चीज़ें समझ म आने लगती है, आपको algorithm समझ में आने लगता है, आपको ये समझ में आने लगता है, कौन सी चीज़ काम कर रही है, कौन सी चीज़ नहीं काम कर रही है, किस टाइप का content लोग पसंद कर रहा है, मैं कितना improve हो रहा हूँ, तो हम लोग जो है वो equipment के improvement को ही YouTube का actual improvement समझते है, ऐस नहीं है, आपको आपके content को भी improve करना पड़ेगा, आपको खुद को भी जो है न वो improve करना पड़ेगा, शुरुवात में जो हम वीडियो बनाते हैं, तो फिर मारा posture ठीक नहीं होता है, बट आप उसको देखें, बार बार आप उसको देखें कि मैं कहां पर गलती कर रहा हू बस उसी type का content बनाते रहेंगे, हम को experiment नहीं करेंगे, तो ऐसा नहीं, यह सारी चीजें भी आपको करते रहनी पड़ती है, बट शुरुवात में चीजें उतनी जादा नहीं होती, क्योंकि आपके पास ना तो उतना जादा subscriber base होता है, ना ही आपको कोई feedback देने वाला होता है So this is the first learning, जो मैं आप लोगों से share करना चाहूंगा, second जो है वो बहुत important है, do what you love, never devote yourself from your niche, this is loved by YouTube as well as user, कहने का सीधा सा मतलब है, कि जो चीज आप कर सकते हैं, उसी को YouTube पे करिए, आप किसी दूसरे को देखकर अगर करने जाएंगे तो 10, 15, 20, 50 वीडियो उससे आदा आप नह निश में रहना, जैसे मैं इतनी आसानी से digital marketing ये वीडियो क्यों बना लेता हूं, क्योंकि सुबह से शाम तक मैं यही काम करता हूं, मैं client से बात करता हूं, मैं project से उपर काम कर रहा होता हूं, मैं team handling में involved रहता हूं, तो जो चीज़े मैं करता हूं, वही सारी चीज़े मैं आप लोगों से share कर पाता हूं, तो मेरे लिए digital marketing का content create करना उतना मुश्किल नहीं है, जितना किसी एक नए बंदे के लिए होगा, जो के वल यह सोच के digital marketing से related videos को create करने लगे, कि हाँ इस field में बहुत potential है, यहाँ पर जो है वो adsense का revenue जादा है, यहाँ से उनको projects मिल सकते हैं, तो इस type से बहुत लंबी जो है वो गाड़ी नहीं चलने वाली है, तो आप हमेशा अपनी niche में रहें, जो मैंने second point लिखा हुआ है, एक तो users भी इस चीज़ को पसंद करते हैं, उस चीज़ को आप समझने कुछ करिए, for example, मेरे channel के उपर 700 videos हैं, अगर इन 700 videos में से 400 videos digital marketing के हो है, digital marketing का content consume करना चाहरा है, वो 400 videos को consume करता, बट जब वो बाकी के 300 देखता तो वो relate नहीं कर पाता, बट अभी मैं उस user को क्या दे रहा हूँ, 700 videos का content, जो काफी niche content है, मतलब अगर कोई बंदा हमारे channel के उपर आता है, और वो digital marketing से related है, तो वो एक video देखकर चला जाए, ऐसी possibility ability बहुत कम है, क्या होगा actually कि वो एक video मेरा देखेगा, फिर वो दूसरा video मेरा देखेगा, फिर तीसरा video मेरा देखेगा, क्योंकि वो उससे relate कर पाएगा, otherwise मैं आज एक निश में वीडियो डालू, कल मैं दूसरी निश का वीडियो डालू, पर सो मैं तीसी निश का वीडिय हो जाए, but over the period of time, लंबे समय तक मैं किसी एक यूजर को अपने डिफरेंट डिफरेंट वीडियो की जो चेन है ना उसमें ट्रावल नहीं करा पाऊंगा, I believe आप बास समझ रहे होंगे, fine, इसी तरीके से, for example, कोई बंदा आपकी चैनल का एक वीडियो देखता है, तो उस देखो, आप ही के चैनल का दूसरा वीडियो रिकमेंड होगा, तो अगर वो उसकी निश के रिलेवेंट नहीं होगा, या जिस टाइप का वीडियो उसने पहले देखा है, उस टाइप का वीडियो नहीं होगा, तो क्या होगा कि चांसे हैं, कि वो दूसरा वाला रिकमेंड जो वीडियो है वो ना देखे तो आपको make sure करना है कि आपको अपनी निश में रहना है otherwise ऐसे तो बहुत सारे वीडियो हैं कोई भी आप trending topic पकड़ो उसके वीडियो बना दो बट वो purpose नहीं solve करता है वो क्या चीज हो गई कि बस आप वीडियो बनाते चले जा रहा है फाइन उसके बाद थर्ड जो learning है वो यह है understand each milestone brings new challenges बहुत important चीज है you have to be more determined, more focused, more dedicated towards your content जैसे जैसे आप 9-9 milestones को achieve करते आते हैं जैसे जैसे आपका subscriber base बढ़ता जाता है ना वो आपने सुना है कि with great power comes great responsibility तो अब हमारे उपर भी responsibility है कि हमारे 1,00,000 subscribers है एक लाख लोग हमें follow करते हैं तो हम में भी अपने content को और improve करना है ताकि हम उनकी expectation पे खरे उतर सकें तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है तो जब भी हम improvement की बात करते हैं लोग समझते हैं कि time के साथ हमें अपने laptop को improve करना है हमें अपने mic को improve करना है presenter किस तरीके से बना सकता हूँ मैं अपने content को और बहतर तरीके से किस तरीके से मैं present कर सकता हूँ किस तरीके से मैं उन 5-10 minute के वीडियो के अंदर जादा से जादा value जो है अपनी audience को दे सकता हूँ इन सब चीजों के उपर आपको काम करना है उसके बाद जो मेरी next learning है वो यह है equipments are add-ons only देखे इस चीज़ को समझनी कुश्च करिए बहुत important चीज़ है यह भी कि equipments आपको content बना कर नहीं देते है equipments आपके लिए video नहीं बना देंगे equipments आपको script लिखके नहीं देते है equipments हमेशा add-on है आप आज किसी 2000 के mic के साथ काम करें कलकुआ 50,000 रुपए का mic भी ले आए उसके साथ भी काम करें वो mic आपके content की quality को improve करा है एक add-on की तरीके से ऐसा नहीं कि वो mic आ जाने से आपका content improve हो जाएगा ऐसा नहीं कि वो mic आ जाने से आपकी जो knowledge है वो improve हो जाएगे ऐसा नहीं कि उस mic आजाने से आप जो research कर रहे थे वो improve हो जाएगा ऐसा नहीं कि mic आजाने से आपका dedication इंप्रूफ हो जाएगा तो जो equipments होते ना वो add-ons ही होते हैं हमेशा equipment कभी आपको zero से support नहीं देगा आप सोचो बड़ी-बड़ी lights आप लेकर आजाओ ठीक है बड़ा सा studio बना दो तो क्या वो YouTube channel चला देगा ऐसा तो नहीं होने वाला है ऐसा होता तो हर कोई जिसके पास पैसा है वो बड़े-बड़े studio बना देता और YouTube channel जो है वो चलने लगता YouTube channel चलता है content से, dedication से, hard work से, consistency से, algorithm को समझने से, right time पर right content deliver करने से, content को organize करके deliver करने से, बहुत सारे factors है इसमें 60% role तो content का ही है fine, बाकी जो role है वो दूसरी चीजों की understanding का I believe यह चीज आपको समझ में आई होगी rate of everything increases as soon as you start getting subscribers again a very important point इस बात को आप समझें से, for example आपने channel को start किया और आप 10,000 subscribers तक पहुँच गया उस दोरान अगर आपका rate जो था subscribers के increase होने का per day के हिसाब से, for example आप 100 subscribers increase कर रहे थे per day के हिसाब से, तो जब वहीं पर आप 50,000 subscribers के base पहुच जाएंगे या एक लाग subscribers के base पहुच जाएंगे तो वही जो आपका average rate था, per day के subscribers increase होने का, वह 100 से 300 हो जाएगा, 400 हो जाएगा, तो आपको जो आपकी मेहनत का result है न, वह थोड़ा देरवाद मिलता है, तो आपको समझना पड़ेगा, कि over the period of time, आप जैसे से content को improve करते जाएंगे, basically आप channel के उपर जैसे से इमानदारी से काम करते चले जाएंगे, time के साथ मैं धीरे धीरे चीज़ें जो है वो improve होती रहती, subscribers increase होने का rate बढ़ जाता है, views का rate जो है वो बढ़ जाता है, सभी चीज़ें जो है वो आपको incremental ही दिखती है, sixth point भी बहुत ही जादा important है, वो यह है, for example यह मान के चलते हैं, एक person है, जिसको अपने content के उपर जबरदस्त command है, जैसे कोई maths teacher, उसको अपने subject के उपर command है, उसे पता है चीज़ें, right, उसे सारी चीज़ें पता है, उसे in-depth अपने subject के बारे में पता है, बट उसे YouTube algorithm के बारे में नहीं पता, उसे thumbnail के बारे में नहीं पता, उसे पता नहीं कि actually YouTube के उपर मुझे content किस तरीके का डालना चीए, कई बार आपने देखा होगा कि बहुत ही detailed content को ही होता है, बहुत ही niche content होता है, बहुत ही detailed content होता है, और वो content बहुत ही powerful content होता है बट उसको views नहीं मिलते तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि views लाने के लिए थोड़ा सा आपको जो depth of the content है उसको तो maintain रख नहीं है बट उसके साथ थोड़ा सा थोड़ा सा आपको thumbnail के साथ उसको relate करना आना चाहिए थोड़ा सा आपको उसको audience के साथ relate करना आना चाहिए आपको समझ में आना चाहिए कि हाँ ये मैं content इतनी depth में बता तो रहा हूँ बट ऐसा मुझे ध्यान रखना है कि YouTube के उपर बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो इतनी depth से पहले उसके fundamentals को समझना चाहते हैं तो आप उसके fundamentals पहले clear करें इसी लिए generally आपने देखा होगा मैं क्या करता हूँ मैं अपने जो courses हैं उनको playlist के form में organize करता हूँ क्योंकि अगर मैं एक ही video में सारी चीज़े cover करने की कोशिश करूँगा तो हो सकता है वो एक, दो, तीन, पांच, दस लोगों के लिए important हो सौलों के लिए important हो हजालों के लिए important हो पट collectively अगर आप देखो जैसे for example मैं Google Ads का course बना रहा हूँ तो अगर मैं Google Ads का course बनाता हूँ तो मैं वहाँ से शुरुआत करता हूँ What is Google Ads और उसके बाद चीज़े आगे जाती तो हो सकता है कुछ audience केवल search ads में interested हो तो ठीक है वो search ads वाला video देख लेंगे बट कुछ audience ऐसी भी है जो what is Google Ads को समझना चाहती तो उसके लिए भी तो वीडियो होना चाहिए तो ये समझ होनी चाहिए या आप यह मत सूचो कि मैं Google Ads में expert हूँ तो मैं सीधे सीधे search ad का ही video बनाओ तो काफी planning के साथ चीजों को organize करने के बाद आप अपने videos उनको publish करते हैं तो हम भी जब videos को publish करना श्टार्ट करते हैं उससे पहले हम course पहले बना चुके होते हैं यह हमारे topics रहेंगे यह 20 वीडियो का एक course रहेगा यह 25 वीडियो का course रहेगा ताकि हम बहतर तरीके से content को organized form में लोगों के सामने लाकर दे सके I believe बहुत सारी चीज़े आपने सीखी होंगी और भी बहुत सारी चीज़े होती है यह कुछ हमारे experiences है आशा करता हूँ आप इनसे कुछ सीख के जाएंगे मिलते हैं नेक्स शीडियो में तिल देन गुट बाई